Good morning students. In last video we read about the formal letters. First was to written to your principal कि प्रिंसिपल को आपने एप्लीकेशन लिखी, ठीक है, वो तो एप्लीकेशन लिखी आपने। अब सेकंड आज के वीडियो में हम करेंगे complaint letters. This is also formal letter. Complaint आपने किसके लिए करनी है, ठीक है, किसके लिए करनी है आपने, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है। यू आर सुमन, आप कौन हैं? आप सुमन हैं, living at 152-B new colony Gurgaon. देखिए यहाँ पे आपका नाम दिया है कि आप सुमन हैं और आपका रहने का एड्रेस भी दिया है कि आप कहाँ रह रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान देने वाली बात होती है। यहाँ पे एड्रेस भी दिया है, आपका नाम भी दिया है। तो इस वक्त आप सुमन हैं और कहाँ रहने वाले हैं? 152B new colony Gurgaon के रहने वाले हैं। तो write a letter to the post master of your locality complaining that you have not received so far the gift parcel sent to you by your friend from UK. आपने पोस्ट मास्टर को, पोस्ट मास्टर कौन होता है? He is the head of the post office, post office का जो हेड होता है, ठीक है, आपने उसको कंप्लेंट लिखनी है। किसके बारे में लिखनी है? कि आपके दोस्त ने यूनाइटेड किंगडम से जो है आपके लिए गिफ्ट भेजा था, पार्सल भेजा है, गिफ्ट पार्सल, वो आपको अभी तक नहीं मिला। ये आपने कंप्लेंट लिखनी है, ठीक है। तो आप किस तरह से लिखेंगे? This was your question. Now how to write this letter. 101 Shreya Bhavan Kanpur, 8 August, यहाँ पे डेट अलग से डाली है, M S H M T corporation Kanpur. फिर आप डालेंगे डेट, ठीक है। डेट के बाद फिर आपने लिखना है जिसको आप लेटर लिख रहे हैं। आपने किसको लेटर लिखनी है, क्या बोला आपने किसको लिखनी है? पोस्ट मास्टर को। तो पोस्ट मास्टर कहाँ का होगा? अब नेचुरली आप न्यू कॉलोनी गुड़गांव में रह रहे हैं तो वहीं पे ही पोस्ट ऑफिस होगा, उसी पोस्ट मास्टर को लिखना है, है ना। तो इसलिए द पोस्ट मास्टर सेम वही एड्रेस आ जाएगा, new colony post office Gurgaon, ठीक है। अब आ गया आपका सब्जेक्ट। क्या बोला है? जब भी Formal Letter हम लिखते हैं तो हम क्या करेंगे? सब्जेक्ट ज़रूर लिखेंगे। सब्जेक्ट क्या लिखा आपने? Delay in the delivery of gift parcel. अब नीचे आएगा कि रिस्पेक्टेड सर या मैडम। आपको नहीं मालूम है कि पोस्ट मास्टर कौन है, सर है या मैडम है। अगर तो आपको पता है तब तो आप केवल एक रिस्पेक्टेड सर लिख सकते हैं, अगर मैम होंगी तो रिस्पेक्टेड मैडम, ठीक है। लेकिन कई बार होता है हमें नहीं मालूम होता है कि जिसको हम पत्र लिख रहे हैं वहाँ पर सर होंगे या मैडम होंगे। तो ऐसे सिचुएशन में हमें क्या करना है, रिस्पेक्टेड सर ऑब्लिक करके हम क्या लिख देंगे, मैडम, रिस्पेक्टेड सर या मैडम।
अब ये तो हो गया सैल्यूटेशन, सब्जेक्ट भी हो गया, एड्रेस भी हो गया। अब हमारी बारी आती है बॉडी ऑफ द लेटर की। तो बॉडी ऑफ द लेटर में क्या लिखना है हमने, वही कि complaint, I wish to bring to your notice that. जब भी आप कंप्लेंट लिखते हैं तो हमारी ये फर्स्ट लाइन होती है कि मैं आपका ध्यान लाना चाहती हूँ। कहाँ? I have not so far received the gift parcel sent by my friend in UK, in the UK. कि यूके में रहने वाले दोस्त जो है उनने मेरे को जो गिफ्ट पार्सल भेजा है मुझे अभी तक नहीं मिला है। Over a month has passed from the date of dispatch, कि वहाँ से भेजा हुआ, भेजे हुए उसको महीना हो चुका है। कई बार मैंने पूछा है तो nobody gives me the proper answer. मैं कई बार गया हूँ तो मुझे अभी तक कोई भी जो है वहाँ से जवाब नहीं मिला है। I request you to look into the matter as soon as possible. और मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जितनी जल्दी हो सके इसके बारे में आप, इसके बारे में आप देखें, ठीक है। योर सिंसियरली सुमन। सुमन क्योंकि आपको बोला गया है कि you are सुमन या सुमना, ठीक है, तो आपने यहाँ पे क्या लिखना है, सुमन, जो आपको बोला गया है वही लिखना है। तो एक्चुअली ये बहुत बड़ा भी हो सकता था, लेकिन मैंने केवल शॉर्ट में लिखा है ये, ठीक है। क्यों लिखा है? क्योंकि this is as per your standard, you are in class sixth, okay, आपको इतना ही लिखना है, ज़्यादा वाइडन करके नहीं लिखना है। आप लर्न करेंगे, आपसे लर्न नहीं होगा, ठीक है। तो टू द पॉइंट आपने लिखना है। अभी तक आप क्या करेंगे, टू द पॉइंट लिखेंगे। जैसे जैसे आप आगे क्लासेस में बढ़ते जाएँगे आपकी ये बॉडी जो है वो इंक्रीज होती जाएगी, ठीक है, मटेरियल इसमें और इंक्रीज होता जाएगा। For six standard this much of letter is enough, okay. Now let's go through the second question. Now what is the second question? You are Rishikant, living at 101 Shreya Bhavan, Kanpur. Write a letter to MSHMT Corporation, Kanpur, complaining that the wristwatch you lately bought from them does not keep good time. आपने क्या किया, एच एम टी कॉरपोरेशन कानपुर से जो है एक घड़ी खरीदी, ठीक है। अब वो चल ही नहीं रही है, नई घड़ी है और चल नहीं रही है, तो आपने क्या करना है, कंप्लेंट लिखनी है उस कंपनी के लिए। यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, आप कौन है, ऋषिकांत हैं, ठीक है, केवल एक ही नाम दिया है ऋषिकांत, और आपके रहने का एड्रेस भी दिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैंने क्या बताया था, Formal Letters में क्या करते हैं हम, सबसे पहले अपना एड्रेस लिखते हैं, हम कहाँ रह रहे हैं वो एड्रेस लिखेंगे। तो आपको तो एड्रेस दिया हुआ है 101 श्रेया भवन कानपुर, और यहाँ पे डेट डालेंगे, डेट ज़रूर डालनी है, हर एड्रेस के बाद डेट डालनी है, ठीक है। और किसको लिखा जा रहा है, M S H M T corporation Kanpur.
ठीक है, अब बारी आती है सब्जेक्ट की। तो सब्जेक्ट क्या बोला है? क्या बोला है कि कंप्लेंट करनी है आपने, तो complaint regarding the irregular timing of the new wrist watch, कि नई घड़ी खरीदी हुई घड़ी का समय जो है वो सही नहीं है, उसके बारे में एक कंप्लेंट करनी है। ठीक है, now salutation respected sir ma'am, this is for your kind information that I bought an HMT wrist watch from M S Sudarshan watch company Kanpur on June 10 2011। अब देखिए कि मैं आपका ध्यान इस तरफ लाना चाहता हूँ कि मैंने एच एम टी की घड़ी खरीदी। रिस्ट वॉच क्या होती है? कलाई में बांधने वाली घड़ी। कहाँ से खरीदी? आपने उस दुकान का नाम लिखना है। एक तो कि घड़ी खरीदी, कहाँ से खरीदी, ठीक है, और कब खरीदी, कौन सी डेट पे खरीदी। आपके पास पूरी रसीद होती है ना बच्चे, तो वो पूरा आपने लिखना है। जैसे यहाँ लिखा है I bought an H M T wrist watch from M S Sudarshan watch company, ठीक है, ये दुकान का नाम है, और कहाँ है? कानपुर में। और कौन सी डेट पे ख-, खरीदी थी? June 10। It has 1 year warranty, और एक साल की उन्होंने क्या दी थी हमें, वारंटी भी दी थी। I regret to tell you that it is not working well, और मुझे दुख हो रहा है ये बताते हुए कि वो घड़ी ठीक ढंग से नहीं चल रही है। The cash memo and warranty cards are with me. Cash memo मतलब जो आपको रसीद देते हैं ना दुकानदार, वो उसको बोलते हैं कैश मेमो। और वारंटी कार्ड होता है, वारंटी जैसे कि दिया हुआ है एक साल की वारंटी की अगर कोई भी खराबी आती है तो वापस कर सकते हैं आप। तो कह रहे हैं कि दोनों चीज़ें जो है वो मेरे पास हैं। I request you to please replace the wrist watch and oblige. मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि उस घड़ी को वापस रिप्लेस करें, मतलब उसकी जगह नई घड़ी ली जाए और हमारे पे कृतार्थ करें। Thanking you yours faithfully Rishikant. ठीक है, तो आपने देखा कि इस वर्ड बहुत ज़्यादा नहीं है इसमें। क्या लिखा कि आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कहाँ, कि मैंने कहाँ से खरीदी, एक घड़ी खरीदी, कहाँ से खरीदी, जगह का नाम, कब खरीदी, बस। और मेरे पास क्या है, उसके कैश मेमो भी है और एक वारंटी कार्ड भी है। ठीक है, और बस मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि उसको जो है वो रिप्लेस किया जाए, उसके बदले नई घड़ी दी जाए। बस इतनी सी बात आपने लिखनी है, ज़्यादा आपको लिखने की इसमें ज़रूरत नहीं है। This is as per your standard. ठीक है, for class six class this is enough. You, you need not to write long letters. आपने पर्टिकुलरली वही लिखना है, मेन, मेन लाइंस लिखनी है आपने बस। ज़रूरी नहीं कि लंबा लेटर लिखेंगे जी हमने बहुत बड़ा लेटर लिखा है, ऐसा कुछ नहीं है। आपने अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से बस आपने मेन मेन बातें जो हैं वो लिखनी है। तो इस तरह से आप जो है अपने पूरे को लिख सकते हैं। सो, घर पे कोशिश कीजिएगा लिखने की। Thank you and have a nice day. Stay home.